कुछ दिन से दो व्लॉगर फैमिली का फैमिली कंट्रोवर्शियल जो video आ रहे हैं, उनमें से एक चैनल का नाम है nikkusumitofficial और दूसरे का है kamini singh के नाम से है। ये दोनों ही एक ही फैमिली के दो पार्ट हैं और इनके कंट्रोवर्शियल video फैमिली अफेयर्स के लगातार video आ रहे हैं। तो आज पूरी तरह से निष्पक्ष रूप से हम इनके जो video आ रहे हैं, जो फैमिली अफेयर्स चल रहा है, उसके ऊपर ऊपर अपने कमेंट्स करेंगे। और ये जो comment होंगे ये बिल्कुल ही दोनों में से किसी की तरफ नहीं होंगे। तो पूरा video देखिएगा, आपको पूरी असलियत पता लगेगी इनकी कंट्रोवर्शियल जो फैमिली अफेयर चल रहा है उसमें क्या है। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। youtube पर आज की डेट में फैमिली ब्लॉगर्स की बाढ़ लगी हुई है, यानी इतने सारे फैमिली ब्लॉगर्स आ गए हैं कि मतलब जिसकी कोई गिनती नहीं है। अब उनमें से काफ़ी लोग जो है वह अच्छे फेमस हो जाते हैं और अपनी ऊंचाइयों को छूते हैं। तो उन्हीं में से ये जो दोनों दोनों व्लॉगर हैं, इनका ये किस्सा है। और ये दोनों जो व्लॉगर हैं ये इस तरीके से हैं कि दोनों भाई हैं और इनकी दोनों वाइफ हैं, दोनों वाइफ जो है चैनल चलाती हैं। देखिए, कभी भी कोई controversy होती है तो वो एकदम से नहीं होती है, उसके पीछे बड़ी लंबी चौड़ी स्टोरी होती है, उसके बाद में वो चीज़ें बाहर आती हैं। और ये व्लॉगर्स जो होते हैं जब ये सोशल मीडिया पे इस चीज़ को ले आते हैं तो फिर ये और भी ज़्यादा भयानक हो जाती है, क्योंकि सोशल मीडिया पर लाने के बाद में आप नहीं होते हैं, आपके पीछे एक एक सेना लड़ रही होती है। दो दो अगर व्लॉगर हैं तो दोनों के पक्ष और विपक्ष के लोग उसमें शामिल हो जाते हैं। अब उसके बाद में कौन सी भाषा सभ्य होगी और कौन सी भाषा जो है सारी मर्यादाओं को पार कर जाएगी, और इस तरीके से फिर दोनों के दोनों उससे हर्ट होंगे और अपने जवाब देंगे। और इस तरीके से ये वॉर जो होता है ये लंबा खिंच जाता है और इसमें इतना दर्द और इतना पीड़ा घुस जाती है कि इतनी गंदगी निकलती है कि जैसे ये समझ लीजिए कि अब एक जख्म था, वो जख्म ठीक होने की बजाय वो इतना गंदा हो, हो गया है कि वो अब रिसने लगा है और बदबू आने लगी है। सिमिलरली इस फैमिली के अफेयर में भी यही सब हो रहा है। पहली बात तो इसमें जो भी लड़ाई झगड़ा है, ये दोनों जो लेडीज़ हैं जो कि चैनल चलाती हैं, काफ़ी हद तक ये दोनों ही इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। और तीसरा अगर कोई इसमें ज़िम्मेदार व्यक्ति है तो वो sumit है, जो बेसिकली बढ़ बढ़ कर इस चीज़ में पार्ट ले रहा है और अपनी एक्सप्लेनेशन अपने तरीके से एक वकील की तरह से सारे पॉइंट्स रख रहे हैं। देखिए, जब एक फैमिली होती है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें अच्छी होती हैं, बहुत सारी चीज़ें बुरी भी होती हैं, और फैमिली में ये सब जो दुख सुख चलता रहता है। और यहाँ पर भी इसी तरीका है। यहाँ पर जब ये अब जो बात सामने आ रही है उसमें वो पुरानी हिस्ट्री के साथ में सामने आ रहे हैं। sumit अपनी वाइफ nikki और अपनी मदर के साथ में एक video लेकर आते हैं और स्टार्टिंग में ही वो बहुत ज़्यादा दोनों तीनों के तीनों रोते हैं और इस तरह से बात करते हैं जैसे इनका सब कुछ ख़त्म हो गया है और इनकी इज्जत बिल्कुल चली गई है, परिवार की इज्जत चली गई है और अब कुछ भी नहीं रह गया है। यहाँ तक बात करते हैं कि अब ऐसा मन करता है कि कहीं जाके अपने आप को ख़त्म कर ले, मतलब इस तरह के स्टेटमेंट दे के वो सब जो शुरू करते हैं। तीनों काफ़ी ज़्यादा रोते हैं और उसके बाद में वो video शुरू होती है। पहले मदर कुछ बोलती हैं, फिर उसके बाद sumit कुछ बोलते हैं, तीनों आपस में कुछ ना कुछ बोलते हैं।
अल्टीमेटली कुछ भी समझ में नहीं आता है और तीनों इमोशंस अपने जो है वहाँ पर दिखाते हैं। पर देखिए, इमोशंस एक जगह होते हैं और फैक्ट एक जगह होता है, तो हमें इमोशंस को साइड में रखकर ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी कि ये क्या सही कह रहे हैं और क्या गलत कह रहे हैं। और दूसरी तरफ की जो video है उसको भी पूरी तरीके से सुनना पड़ेगा और समझना पड़ेगा, उसके बाद में ही आप कुछ राय पे पहुंच सकते हैं। तो अगर देखा जाए तो ये जो फैमिली है इसकी जो शुरुआत होती है वो शुरुआत ऐसे होती है कि sumit के जो बड़े भाई हैं उनकी शादी तय होती है और उनकी शादी तय होने पर उनका कहना, sumit का अब आके ये कहना है कि वो लड़की जो थी वह यानी कि कामनी, कामनी उनकी फैमिली को उतना ज़्यादा बेटर नहीं लगी या पसंद नहीं आई, यानी कि इनकी मदर को पसंद नहीं आई। इवन then जो है उसने अपनी जो है ह्यूमैनिटी दिखाते हुए ये कहा कि नहीं, अब हमने अगर इस लड़की को पसंद कर लिया है तो हम इन्हीं से शादी करेंगे। और इस तरीके से उन्होंने ये दिखाने की कोशिश करी कि भाई हम, मैं जो है ये जिम्मेदारी लेता हूँ और आप जो है ये शादी करो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। हमें जो है किसी दूसरे की बेटी का जो सम्मान करना चाहिए और उसकी भी बेटी वाले की भी इज्जत होती है। अब ये उनका एक तरीका था, मुझे ये समझ में नहीं आया। अगर मान लीजिए किसी रिश्ते में जो अभी आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़े नहीं हैं और अगर आपको लगता है कि वो ठीक नहीं है, आपकी मदर कह रही है ठीक नहीं है, ये आपकी फैमिली की पहली मैरिज है, आपको कोई इस तरह का कोई अनुभव भी नहीं है पहले का कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, तो आपको वहाँ से पीछे हट जाना चाहिए था। लेकिन चलिए आपने उसको आगे बढ़ाया, एक बात होगी। और उसमें यहाँ तक कहा कि भाई अगर मान लो कोई दिक्कत होती है और ये नहीं करते हैं तो मैं इस फैमिली की इज्जत को रखते हुए मैं शादी कर लूँगा इससे। मतलब आप जो है इतने आगे तक बढ़ रहे हो, अपनी ह्यूमैनिटी दिखा रहे हो, अपने आप को अच्छा बनाने के लिए ये सब बातें कह रहे हो, पर प्रैक्टिकली देखिए ना, प्रैक्टिकली ये सही नहीं है और ये ठीक नहीं है। तो ये अगर इन्होंने किया है किया है तो ये ठीक है, इन्होंने किया होगा, लेकिन ये प्रैक्टिकली ये सही नहीं है और ना ही लॉजिकली ये सही है। अब आगे चलते हैं, वो शादी हो जाती है और शादी होने के बाद में भाई जो कि कुछ दिन बाद में उसकी जॉब जो है नहीं रहती है और वो बेरोज़गार हो जाता है, तो वो लंबे समय तक वहाँ बेरोज़गार रहता है। और उसके बीच में जो है ये जो भाभी है जो नई आई है यानी कि कामनी, कामनी और उसके हस्बैंड के बीच में बहुत अच्छे रिलेशन नहीं होते और स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा झगड़े और ये सब होते हैं। तो sumit का कहना यह है कि वो अगर इस घर में टिकी रही तो वो उसकी वजह से टिकी रही क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया इस चीज़ को और अपनी भाभी को इसमें स्टैंड करने में, यहाँ पे पूरी तरह से घर में कायम होने में उसने बहुत कोशिश करी। भाई देखिए, हर फैमिली में इस तरह की चीज़ें होती है कि जब नई बहू आती है जो बेसिकली बाहर से आती है, वो पराए घर से आती है, तो इसमें उसको फैमिली में एडजस्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। कुछ फैमिली को एडजस्ट करना पड़ता है और कुछ जो है उस बहू को एडजस्ट करना पड़ता है फैमिली के अकॉर्डिंग, और उसके बाद में वो चीज़ें स्मूथ हो जाती हैं और फिर आगे ठीक ठाक चलती हैं। ऐसा नहीं है कि सब फैमिली में ऐसा होता है, पर कुछ फैमिली में इस तरह का होता है। तो ऐसे जो इनिशियल कॉजेज़ होते हैं उनको आप जो है ये नहीं मान सकते कि उसके आधार पे किसी को गलत और सही साबित करना, ऐसा नहीं कह सकते। आज तो वो अपने हस्बैंड के साथ में बहुत अच्छा रह रही है, तो आप इसको कैसे कह सकते हैं कि पहला ऐसा था और वैसा था। अब चलिए आगे चलते हैं। अब वो बात करते हैं कुछ फैमिली अफेयर्स की भी है कि अपने पापा को जो है चाय कौन देता कौन नहीं देता था, अब वो चाय नहीं देती है। तो बेसिकली जब तक आपके रिलेशन वहाँ पे फैमिली में स्टेबल हुए और ये सब हुआ तो उसने ये सब कुछ करना शुरू किया। और कुछ दिन बाद में जब आपके फैमिली के अंदर कोई डिस्प्यूट और ये सब शुरू हुए तो उसने ये चीज़ें अवॉइड करनी शुरू कर दी। तो यहाँ ये शुरुआत थी इस बात की कि भाई फैमिली के अंदर जो है अब प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई हैं। इसके बाद में भी सब कुछ ठीक था, कहीं पे सोशल मीडिया पे या किसी चीज़ पे कोई चीज़ बाहर नहीं आ रही थी और ये सब कुछ सही चल रहा था। अब आगे चलते हैं तो आगे चलते हैं तो उसकी मतलब बात करते हैं प्रेगनेंसी की, उसके बच्चा होने की, सब में उस सब के लिए भी वो sumit अपने आप को आगे रखते हैं कि मैंने बढ़ चढ़ कर इसमें हेल्प करी, ये सब करी। हाँ, एक बात और भी कहते हैं कि शादी से पहले और शादी के बाद में भी वो काफ़ी कपड़े जो है अपनी भाभी के लिए सेलेक्ट करके उनके लिए मंगाया करते थे। तो ये एक फैमिली के रूटीन है, फैमिली में ये सब चीज़ें होती हैं, बहुत अच्छी होती हैं और इस इससे ही फैमिली जुड़ी रहती है। लेकिन उसके बाद में जब कोई बात हो जाती है तभी ये सब चीज़ें खटास में चली जाती हैं। लेकिन वैसे देखा जाए सब लोग बहुत अच्छे होते हैं और अपने एक दूसरे का सम्मान करते हैं, एक दूसरे के लिए प्यार करते हैं, तो उनके लिए डेफिनेटली बात है, उनके लिए एफर्ट भी करते हैं। अब ये फैमिली अफेयर्स जो है एक नया मोड़ लेते हैं और नया मोड़ कब आता है, जब दूसरी बहू आती है, यानी कि nikki आती है। अब nikki के आने के बाद में चीज़ें जो है डिफ़र होने लगती हैं, क्योंकि अब जो sumit था वो sumit अब तक जो है घर को संभालने के लिए वो अपनी भाभी का साथ दे रहा था और घर को संभालने के लिए काम कर रहा था। वैसे देखा जाए ना अगर इन सब का, तो sumit जो है डोमिनेटिंग नेचर का दिखाई देता है, जो बेसिकली फैमिली में डोमिनेट करता है और हर चीज़ में अपने डिसीजन देता है और अपने ऑर्डर्स, ऑर्डर्स ही कह सकते हैं हम इसको, वो लागू करने की कोशिश करता है और फैमिली उससे इन्फ्लुएंस होती है। एक रीज़न ये भी था कि वो जो शुरू से ही अच्छा कमाता रहा है तो उसकी वजह से भी होता है। लेकिन कई बार होता है ना कि छोटा हो या बड़ा हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो फैमिली में डोमिनेट करता है तो चलती उसी की है। तो यहाँ तक जो है इसी तरीके से इनके घर में ये चल रही थी। अब जो दूसरी बहू आई और उसकी व्लॉगिंग और ये सब स्टार्ट हुई, तो यहाँ पे क्लैशेस सबसे पहले तो इस व्लॉगिंग की वजह से, मेरे को ऐसा लगता है इस व्लॉगिंग की वजह से शुरू हुई, एक दूसरे को नीचा दिखाने की, एक दूसरे को बढ़ चढ़ कर अच्छा दिखाने की अपने आप को, और अपने आप को अच्छा दिखने के लिए दूसरे को नीचा दिखाने की, ये सब होड़ अब चालू हो गई। अब यहाँ पर व्लॉगिंग शुरू हो गई कि कौन माँ को दिखाएगा कौन नहीं दिखाएगा, इस तरह की चीज़ें भी शुरू हो गई। अब, अब उसके बाद में माँ भी बट गई। क्यों बट गई? क्योंकि sumit जो है डोमिनेटिंग नेचर का था, तो डेफिनेटली बात है कि वो अपनी वाइफ की जो है हेल्प करेगा या उसको सपोर्ट में आएगा। भाई अपनी वाइफ की सपोर्ट में आना कोई बुरी भी बात नहीं है, लेकिन जो डोमिनेटिंग आपने कैरेक्टर अभी तक रखा था उसी के हिसाब से फैमिली को बैलेंस करके चलते तो ये सब चीज़ें मैनेज होती। आप अपनी कुछ वाइफ को भी बैलेंस करते और साथ साथ जो है भाभी को बैलेंस करते, माँ को बैलेंस करते, अगर आप वन साइडेड होकर इस तरह की चीज़ें करोगे तो फिर फैमिली में डिफरेंसेस आने शुरू हो जाएंगे। अब जो नया मेंबर जो फैमिली में आया nikki, वो काफ़ी स्मार्ट है। Smart means I am not saying कि भाई वो ब्यूटीफुल है या समथिंग है, उसकी अपेयरेंस के ऊपर हम बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं उसकी चालाकी की। उसने बड़ी चालाकी से ये सब चीज़ें जो है करनी शुरू करी और वो ये, मतलब देखा जाए तो अपनी माँ और इन सबको जो है अपने कब्जे में कर पाई। और दूसरी तरफ जो दूसरी जो कामनी है उसकी चीज़ों को हाईलाइट करना, उसको ये करना, तो एक तरह से देखा जाए तो दोनों में एक कंपटीशन शुरू हो गया। अच्छा, अब ये सब चीज़ें आपस में ये चल ही रही थी, तब भी ये सब चीज़ें बाहर नहीं आती थी। अब उसके बाद में ये मामला जब आता है जब उसके साले की शादी होती है, यानी बड़े वाले की, यानी कामनी की भाई की शादी होती है। उस कामनी के भाई के जो रिश्ता है वो nikki के घर वालों ने करवाया था। तो यहाँ पर जो है आपस में काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन था और तब वो nikki को और इन सबको बहुत मानते थे और ये सब करते थे। लेकिन जैसे जैसे वो शादी आगे बढ़ी तो ये सब चीज़ें और ज़्यादा खुल के सामने आने पड़ी आने लगी। और सबसे ज़्यादा कलेश जो शुरू हुआ वो शुरू हुआ जबकि भाई की शादी हुई। उसमें जिस तरह से sumit ने रिएक्ट किया और दोनों ने मिल के वहाँ पे रिएक्ट किया, उससे इनकी जो बीच के जो फासले थे वो इतने ज़्यादा बढ़ गए कि अब वो धीरे-धीरे करके लोगों के सामने और बाहर आने शुरू हो गए। एक सिंपल सी प्रॉब्लम को ये लोग एडजस्ट नहीं कर पाए। nikki को वहाँ पे जयमाला के ऊपर जाना था और वो थाल लेके खड़ी हुई थी, और क्योंकि आज की डेट में स्टेज जो बनाए जाते हैं वो बहुत छोटे स्टेज बनाए जाते हैं, रिवॉल्विंग स्टेज जो होते हैं, इस, इस तरह की कई दुर्घटनाएं हुई हैं कि वहाँ पे ओवरलोड होने की वजह से वहाँ पे दुर्घटनाएं हो गई। तो इसकी वजह से इन लोगों ने ये डिसाइड किया था कि वहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं जाएंगे, दो ही लोग रहेंगे। तो इसलिए उसके जो दोनों भाई थे, कामनी के जो दोनों भाई थे, वो इस बात की पहरेदारी पर लग गए कि भाई वहाँ जो लोग ना जाने पाएँ और वही लोग रहें। अब वहाँ पर nikki जो है, क्योंकि वो थाल लेके खड़ी हुई थी, तो उसको ये कहा कि भाई थाल दे दो, थाल दे दो और वहाँ पर जाना ठीक नहीं है। तो उसने जो है उसको थाल दे दिया गुस्से में और उसके बाद में वहाँ से चली आई। और उसने सीधे सीधे जाकर जो है sumit से बात करी कि मेरी तो इस तरह बेइज्जती कर दी, मेरे से वो थाल ले लिया और मैं उनको वो थाल देकर आ गई। ये एक बहुत बड़ी घटना नहीं जिसको nikki ने बहुत बढ़ा चढ़ा के, अ, कोशिश करी और sumit जो ने बिना सोचे समझे अपनी वाइफ का साथ दिया और एक अच्छी खासी शादी के माहौल को एक झगड़े में बदल दिया। आप चाहते तो उस टाइम में थोड़ा सा इसको एडजस्ट करते और उसको समझाते कि भाई ये मौका ऐसा नहीं है, हम फिर बात करेंगे इसके ऊपर और ज़रूर बात करेंगे, लेकिन अभी थोड़ा ऐसा कुछ नहीं करते हैं। लेकिन वो आया और उसने आकर उसके भाई से झगड़ने की कोशिश करी, जिसमें कि भाई ने उससे बात करने से मना कर दिया। डेफिनेटली भाई को भी इसका मतलब पहले से कोई ना कोई चीज़ चल रही थी।
इतना आसान तो नहीं है ना, क्योंकि वो जीजा का भाई है तो वो उसको बात कर सकता था, लेकिन उसने बात नहीं करी और उसने बात करने से मना किया। तो डेफिनेटली उसके यहाँ पहले से ही ये सब चीज़ें ऑलरेडी चल रही थी, जिसकी वजह से उसने उस टाइम बात करना ठीक नहीं समझा। अब उसने हाथ पीछे करके उसको मना करने की कोशिश करी, जिसको ये कहा माना गया कि शायद उसने थप्पड़ मारने की कोशिश करी है, जबकि sumit क्लियरली एक्सेप्ट करता है कि नहीं, उसने मारने की कोशिश नहीं की थी, लेकिन उसका हाथ मेरे गाल तक आ गया था। इसी में ये सब चीज़ें जो है controversy में बदल गई। अब इसमें जब उसने झगड़ा करना शुरू किया, ये सब करना शुरू किया, तो उसके ससुर यानी कामिनी के फादर वो भी इन्वॉल्व हुए, उन्होंने भी इसको बीच बचाव और ये सब करने की कोशिश की होगी। तो इसके ऊपर sumit ने उनको भी बुरा भला कहा, जबकि वो उसके एक तरह से देखा जाए तो फादर समान थे, और अपने तैश में आके और अपना ईगो सामने रखते हुए, क्योंकि वहाँ पे इंसल्ट वाली बात आ गई थी, तो वहाँ जितनी बुरी भली बातें कह सकते थे वो करी और मर्यादाओं को सारा लांग के करी। तो डेफिनेटली वहाँ पर जो है ये इंसल्ट हुई उसके फादर की, और यहाँ से इनका इतना ज़्यादा आपस में फैमिली का हो गया कि अब वो एडजस्ट करना मुश्किल हो गया। और इसी को करके जो इसके घर वाले थे, कामिनी के घर वाले थे, उन्होंने वहाँ पे ससुराल में आना जाना छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि जब इतनी ज़्यादा बेइज्जती और इस सब की बात होती है तो डेफिनेटली वहाँ पर, क्योंकि उसके ससुराल वालों ने बेइज्जती करी थी, तो डेफिनेटली वो कैसे आएंगे वहाँ पे, तो उन्होंने आना जाना छोड़ दिया। ये भी बात उठती है कि वो ऊपर क्यों रहती है। देखिए, जब लड़ाई झगड़े हुए तो उसने जगह ऊपर रहना शुरू कर दिया, तो ये एक अच्छा डिसीजन था। ठीक है भाई, जितना एडजस्ट होता है उतना एडजस्ट करना चाहिए। फिर एक किचन की बात आई तो किचन वहीं बनी हुई थी। कामिनी ये भी कहती है कि मेरे को तो एक ऐसे घर में रहना पड़ा जिसमें कि कोई दरवाजे तक नहीं थे, उसके बाद में भी मैंने वहाँ निर्वाह किया। तो अब ये देखा जाए तो अब यहाँ पे डोमिनेटिंग नेचर का sumit है। अब sumit ने बिल्कुल क्लियर कट कह दिया कि फैमिली में जो किचन है उसके दो भाग नहीं हो सकते। अब उसके दो भाग नहीं हो सकते तो फिर आप समझ लीजिए कि इस कंडीशन में उस फैमिली में किचन के दो भाग ना होके अलग-अलग ही सारा कुछ हो रहा होगा। तो फिर ये दो भाग और एक भाग का क्या फ़र्क पड़ा। होना तो ये चाहिए था कि सेंसिबल तरीके से बैठ के इस बात को निपटाते और दोनों भाई अलग-अलग हो सकते थे। लेकिन यहाँ पर जो मदर फादर हैं उनकी जो एक समाज के सामने जो इज्जत वाली बात होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू करी, और उसकी वजह से जो है ये शायद अलग करने के लिए वो दोनों दोनों इंटरेस्टेड नहीं थे। या ये भी कहिए कि मदर और फादर की किसी की कुछ नहीं चलती, क्योंकि डो-, sumit इतना डोमिनेटिंग नेचर का है कि उसने किसी की सुनी ही नहीं होगी। अब देखिए, इन सबको लेकर ये लोग अब सोशल मीडिया पे आ गए हैं। पहले एक video आती है, फिर दूसरी video आती है, फिर तीसरी video आती है, और एक और sachinmanisha जो हैं वो भी बीच में कूद पड़ते हैं और वो भी आकर जो है एक का साथ देना शुरू कर देते हैं। साथ भी नहीं दे रहे, वो बेसिकली ये कहते हैं कि ये बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया हैं, ये सब हैं, तो पक्ष में आके वो video बनाते हैं, तो उसमें उनकी भी बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग होती है। अच्छा, इनमें जो कमेंट्स आ रहे थे उन कमेंट्स का भी बहुत बड़ा हाथ है। उन कमेंट्स को लाइक करना, उनके ऊपर बात करना। अब sumit ने एक मर्दानगी वाले comment के ऊपर लिख दिया था कि ठीक है फिर सामने आ, आ जाओ, सामने ही मैदान में आ जाओ, तो वो उस comment के ऊपर भी बहुत ज़्यादा उसकी ट्रोलिंग हुई।
और इस ट्रोलिंग और इन सब के चलते हुए एक के बाद एक ये video आते चले गए। तो कुल मिला के ये है कि ये फैमिली बिल्कुल इमेच्योर तरीके से बिहेव कर रही है और इस तरह से सोशल मीडिया पर लाने से कभी भी कोई समस्या ख़त्म नहीं होती। इनके मदर फादर को आगे आना चाहिए। मदर की भी इतनी ज़्यादा ट्रोलिंग हुई है कि वो इस तरह से आके video में बैठी हैं, एक तरफ आके बैठी हैं, तो उनकी भी ट्रोलिंग हुई है। तो मदर का इस्तेमाल करना और ये सब करना, आप लोग सेंसिबल लोग हो, इतने दिन से साथ रहते हो, तो आप आपस में बात करो और दोनों अलग अलग अगर कर सकते हैं तो अलग अलग किचन करके अलग अलग रहने का करें, बजाय इसके कि एक दूसरे के ऊपर यहाँ पे कीचड़ उठ उछालें। ये सब उछालोगे तो डेफिनेटली आपके ऊपर ये सब आएगी। अब आप उसके बाद में video लेकर आओगे कि भाई हमारी तो इज्जत चली गई, हमारा ये हो गया, हमारा वो हो गया, ये तो होगा ही होगा। अब चाहे आपके संबंध आगे चल के ठीक हो जाएं, लेकिन ये video तो गायब नहीं हो सकती ना। और लोगों ने जो इस इन video के स्क्रीनशॉट या रिकॉर्डिंग ये सब जो कर रखी है, अगर आप डिलीट भी कर दोगे तब भी रहेंगी। कल को आपके बच्चे भी बड़ा होंगे तो वो भी देखेंगे कि हमारे माँ बापों ने किस तरह से लगड़ लड़ झगड़ के इस तरीके से अपना बंटवारा किया था या इस तरह से रहे थे। तो ये सारी चीज़ें इनडिसेंट चीज़ें हैं। इनडिसेंट चीज़ों को डिसेंट बनाने के लिए बेटर है कि आप सोशल मीडिया छोड़िए और पहले बैठकर बात कीजिए, बंद कीजिए यहाँ पे video डालना। मैं दोनों फैमिली से कहना चाहता हूँ, दोनों बंद कीजिए video डालना। एटलीस्ट वन वीक के लिए कोई video नहीं डलनी चाहिए और साथ में बैठकर बात करें, कमेंट्स वगैरह पे ध्यान ना दें कि किसका कौन सा किसको अच्छा कह रहा है, कौन किसको बुरा कह रहा है। अगर देखिए आकर दूसरे के भाई को या दूसरे आदमी को कोई दूसरा बुरा कहता है तो इसमें आपको खुद भी बुरा लगना चाहिए, क्योंकि वो आपका भाई है या आपकी भाभी है, ये है आपके घर के लोग हैं ना, लेकिन बाहर के लोग तो उनको अच्छा और बुरा कह रहे हैं ना। तो इससे बंद होकर, इससे अलग हटकर आपको नई सोच के साथ में इसको ख़त्म करना चाहिए। इसके अलावा और कोई तरीका है ही नहीं। और एक दिन आप इसी चीज़ पर आकर बैठोगे, ये भी डेफिनेटली मैं कह रहा हूँ। एक ही video में सब कुछ बात कहना, सबके बारे में पक्ष रखना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है यहाँ पे। और आगे आने वाली अगर कोई और भी इस तरह की न्यूज़ होगी तो हम इसके ऊपर अगेन video बनाएंगे। तो इस पॉडकास्ट को यहीं ख़त्म करते हैं। ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए इस फैमिली के बारे में ये फर्स्ट टाइम video बनाई है, तो अगर आपको लगता है कि कुछ आप उसमें comment कर सकते हैं, कुछ ऐड ऑन कर सकते हैं, तो प्लीज़ comment बॉक्स में आके comment ज़रूर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।